नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं आज दिन भर की तमाम बड़ी और मुख्य खबर, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि नंदीग्राम में ममता बनर्जी का शुभेंदु अधिकारी पर निशाना। इसके साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि आज पश्चिम बंगाल इलेक्शन में भारतीय क्रिकेटर से बने नेता अशोक डिंडा पर हमला कर दिया गया। साथ ही हरिद्वार कुंभ को लेकर जारी कर दी गई है चेतावनी। इसके साथ ही sushant Singh rajput केस में सबसे बड़ा खुलासा हुआ है। साथ ही 1 अप्रैल आने वाला है, नया वित्त वर्ष चालू होगा, तो आप सभी को काफ़ी सारे नियम और कई सारी चीज़ों को फॉलो करना पड़ेगा, इसलिए आप सभी इस वीडियो को शुरू से लेकर ध्यान से अंत तक देखना। तो चलिए वीडियो को शुरू करेंगे, लेकिन छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लाइक करके शेयर करना और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए बात करते हैं हम सीधे पहली बड़ी खबर से। डॉक्टर हर्षवर्धन बोले, देश में 7 और वैक्सीन का चल रहा है क्लिनिकल ट्रायल, कुछ पहुंचे हैं एडवांस अवस्था में। जी हां, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन ने मंगलवार को यहां कहा है कि देश में कोरोना वायरस के खिलाफ 7 और वैक्सीन का क्लिनिकल ट्रायल चल रहा है। दिल्ली हार्ट एवं लंग इंस्टीट्यूट में कोरोना रोधी वैक्सीन की दूसरी खुराक लेने के बाद उन्होंने ये बात कही है। पहली खुराक उन्होंने 2 मार्च को, मतलब साफ है कि आप सभी को 7 और नई तरह की कोरोना वैक्सीन देखने को मिलने वाली है, जिससे हमारे देश में कोरोना वायरस जो अभी उछल रहा है, बढ़ रहा है बहुत तेजी से, वो कम भी होने लग जाएगा। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो मौसम विभाग की चेतावनी, इन इलाकों में धूल भरी आंधी और मूसलाधार बारिश बनेगी आफत। जी हाँ, पहाड़ों के कुछ इलाकों में बर्फबारी और बारिश से मैदानी क्षेत्रों के तापमान में काफ़ी उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। तापमान बढ़ने से पंजाब, हरियाणा, यूपी समेत कई राज्यों में गर्मी लोगों का पसीना निकाल रही है। भारतीय मौसम विभाग के अनुसार धूल भरी तेज हवाओं यानी आंधी चलने की संभावना जताई गई है। 29 मार्च को राजधानी दिल्ली में 40 डिग्री से ज़्यादा का मौसम पहुंच गया। इसके साथ ही दिल्ली, हरियाणा, उत्तर प्रदेश में गर्मी बढ़ने लग गई है। चलिए बात करेंगे अब हम एक और बड़ी खबर की। तो दिल्ली में बढ़ा कोरोना का कहर, केजरीवाल ने उठा लिए हैं एहतियात कदम। जी हां, आपको बता दें कि एक बार फिर से कोरोना वायरस बहुत तेजी से बढ़ रहा है और दिल्ली में कोरोना वायरस संक्रमण अब तो बहुत तेजी से फैल रहा है। आज ही राजधानी में 922 नए मामले सामने आए हैं और इस तरह कोरोना संक्रमितों की जो टोटल संख्या है वो 6,60,611 पहुंच गई है। इसके मद्देनजर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने जरूरी कदम भी उठा लिए हैं और उनका कहना है कि लोगों को बिल्कुल भी ढीला नहीं पड़ना चाहिए, अन्यथा कोरोना वायरस बहुत तेजी से फैलेगा। बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो इंग्लैंड की हार के बाद गरजे हैं कोच सिल्वरवुड, कहा T20 world cup में और मजबूत होकर आए। जी हां, इंग्लैंड को भारतीय टीम से बहुत बुरी तरह से हार का सामना करना पड़ा, पहले टेस्ट मैच, फिर T20 और फिर ODI में। इसके बाद इंग्लैंड के जो कोच हैं वो पूरी तरह से भड़क गए हैं और वो कह रहे हैं कि टीम इंडिया निश्चित तौर पर अच्छा खेली है, लेकिन आने वाले दिनों में हम लोग बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करके और एक बार फिर से अपनी परफॉर्मेंस में सुधार करेंगे और T20 world cup को जीत कर भारत से लेकर के जाएंगे। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो नंदीग्राम में ममता बनर्जी का शुभेंदु अधिकारी पर निशाना, कहा गद्दारों को करारा जवाब देंगे। जी हां, पश्चिम बंगाल में 1 अप्रैल को होने वाले दूसरे चरण की वोटिंग के लिए आज प्रचार थम गया। इस चरण में नंदीग्राम सीट पर भी वोट डाले जाएंगे। इस सीट पर पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री का मुकाबला उनके पूर्व करीबी और बीजेपी नेता शुभेंदु अधिकारी से है। चुनाव प्रचार के आखिरी दिन ममता बनर्जी ने रैलियां और रोड शो किया। वहीं शुभेंदु अधिकारी के समर्थन में गृह मंत्री अमित शाह, अभिनेता मिथुन चक्रवर्ती ने ताकत झोंक दी। पश्चिम बंगाल में दोस्तों इस टाइम पर सियासत बहुत तेजी से गर्म है और वहां पर पूरी तरह से देखने को मिल रहा है कि सभी पार्टियां पूरी तरह से जान झोंक रही हैं। बात करेंगे एक और बड़ी खबर की, तो इन बैंकों के ग्राहक को हो सकती है ओटीपी मिलने में प्रॉब्लम। जी हाँ, State Bank of India, HDFC bank, Axis bank और पंजाब नेशनल Bank समेत कई टॉप बैंकों और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के ग्राहकों को 1 अप्रैल 2021 से ओटीपी मिलने में दिक्कत हो सकती है। इसका सीधा असर वित्तीय लेन देन से जुड़ी प्रक्रिया पर पड़ सकता है। ऐसे में मैं आपको बता दूं कि आप सभी को सतर्क रहना चाहिए, क्योंकि आने वाले दिनों में आपको ऐसी प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा। बात करेंगे एक और बड़ी खबर की, तो पश्चिम बंगाल में अशोक डिंडा की गाड़ी पर अज्ञात लोगों ने कर दिया हमला। जी हां, पश्चिम बंगाल में जो राजनीति है वो पूरी तरह से खूनी राजनीति होती जा रही है। आज एक बार फिर से अशोक डिंडा के ऊपर हमला हुआ है। इससे पहले जेपी नड्डा के ऊपर हमला हुआ था, फिर ममता बनर्जी का ये कहना था कि उनके ऊपर भी हमला हुआ है और भारतीय क्रिकेटर से नेता बने अशोक डिंडा पर आज हमला हुआ है, जिसके बाद पूरी तरह से हंगामा मच गया है और कहा जा रहा है कि जो कुछ भी हुआ है अशोक डिंडा के साथ वो बिल्कुल भी सही नहीं है। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की, तो एंटीलिया केस में सबसे बड़ी खबर है, सचिन वाजे की एक और कार नवी मुंबई से बरामद, अब तक 7 वाहन हो चुके हैं जब्त। जी हां, आपको बता दें कि एक और बड़ी खबर आई है कि एनआईए ने एंटीलिया के पास से विस्फोटक मिलने के मामले में आरोपी से निलंबित पुलिस अधिकारी सचिन वाजे के खिलाफ गैरकानूनी गतिविधियों अधिनियम की धाराएं भी लगा दी है। मुंबई में 25 फरवरी को उद्योगपति मुकेश अंबानी के घर के बाहर कुछ ऐसी घटना हुई जो कि अभी तक सुर्खियों में बनी हुई है। ऐसे में एनआईए को एक बार फिर से कार मिली है और कहा जा रहा है कि इस कार पर जो नंबर प्लेट है वो पूरी तरह से सचिन वाजे के नाम पर रजिस्टर है और ये पहली ऐसी कार है जो सचिन वाजे के नाम पर रजिस्टर है। इस वजह से इस केस में एक और नया भूचाल आ चुका है और आने वाले दिनों में आप सभी को बहुत कुछ देखने को मिलेगा। बात करेंगे एक और बड़ी खबर की, तो कुंभ मेला क्षेत्र में बढ़ा कोरोना संक्रमण का खतरा, आश्रम के 32 कर्मचारी और विद्यार्थी मिले हैं संक्रमित। जी हां, महाकुंभ के आयोजन से ठीक पहले हरिपुर कला स्थित एक आश्रम में 32 कोरोना संक्रमित श्रद्धालु मिलने से हरिद्वार में हड़कंप मच गया। मामले में तत्काल कार्रवाई करते हुए प्रशासन ने आश्रम को सील कर दिया। संक्रमितों ने आश्रम के कर्मचारी, विद्यार्थियों और वृद्ध भी शामिल हैं। तो दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताइए कि आप क्या इस साल हरिद्वार देखने जाने वाले हैं? अगर जाने वाले हैं तो आप सभी जरूर थोड़ा संभल कर रहना। बात करेंगे एक और बड़ी खबर, sushant Singh rajput की बहन ने चांद को देखा और वो फिर से हो गई इमोशनल, कर दिया ट्वीट। जी हां, बॉलीवुड अभिनेता sushant Singh rajput के आकस्मिक और असामयिक निधन ने उनके परिवार, दोस्तों और प्रशंसकों को हैरान कर दिया।
आपको पता होगा कि sushant Singh rajput अंतरिक्ष में काफ़ी इंटरेस्ट रखते थे और ऐसे में sushant Singh rajput की बहन का ये कहना है कि पहले जब भी वो चांद को देखती थी तो उनको बहुत अच्छा लगता था, लेकिन अब वो जब भी चांद को देखती हैं तो वो इमोशनल हो जाती हैं और उनको लगता है कि कहीं ना कहीं चांद ने ही सुशांत को छीन लिया। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की, तो एजाज खान को मुंबई एयरपोर्ट पर लिया गया हिरासत में, ड्रग्स केस में हुई है बड़ी कार्रवाई। जी हां, बॉलीवुड एक्टर एजाज खान को मुंबई एयरपोर्ट पर हिरासत में ले लिया गया। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की एक टीम ने एजाज को उस वक्त मुंबई एयरपोर्ट पर पकड़ लिया जब वो राजस्थान से मुंबई लौट रहे थे। जानकारी के मुताबिक ड्रग्स केस में एनसीबी ने कार्रवाई करते हुए एजाज को हिरासत में लिया है। इतना ही नहीं, मुंबई में एजाज के दो अलग अलग ठिकानों पर भी छापेमारी चल रही है। तो आप देख रहे हैं कि बॉलीवुड में एक बार फिर से ड्रग्स का गंदा खेल सामने आया है और इससे पता चल रहा है कि बॉलीवुड में अभी भी बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि ड्रग्स का नशा करते हैं। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की, तो दूध, बिजली समेत कई चीज़ें 1 अप्रैल से हो सकती हैं महंगी, नया वित्तीय वर्ष होगा चालू। जी 2021-22 आम आदमी को तगड़ा झटका देने के साथ साथ शुरू से ही कई तरह की परेशानी खड़ा करने वाला होगा। दरअसल 1 अप्रैल 2021 से रोजमर्रा की इस्तेमाल वाली चीज़ों में महंगाई का तड़का लगने वाला है। नए वित्त वर्ष में दूध, बिजली, एयर कंडीशनर, मोटरसाइकिल से लेकर के स्मार्टफोन और हवाई सफ़र तक महंगा हो जाएगा। इलेक्ट्रॉनिक उपकरण के दाम में भी नए वित्त वर्ष में काफ़ी तेज़ी से बढ़ेंगे। तो साफ है कि 1 अप्रैल से आप सभी को कई तरह की परेशानी झेलनी पड़ेगी, इसलिए आप सभी अभी से सतर्क हो जाएं। बात करेंगे एक और बड़ी खबर की, तो कभी नहीं होगा भारतीय रेलवे का निजीकरण, यह देश और यहाँ के लोगों की संपत्ति है, ऐसा कहना है पीयूष गोयल का। रेल मंत्री और भाजपा नेता पीयूष गोयल ने मंगलवार को यह भरोसा दिलाया कि भारतीय रेलवे का निजीकरण कभी भी नहीं किया जाएगा। इसके साथ ही उन्होंने रेलवे दुर्घटना में आई कमी को लेकर ट्रैकमैन, मेंटेनेंस और सिग्नलिंग के काम में शामिल लोगों की सराहना की है। पश्चिम बंगाल के खड़गपुर में एक जनसभा को संबोधित करते हुए केंद्रीय मंत्री ने कहा, मैं आपको आश्वस्त करता हूं कि भारतीय रेलवे का कभी भी निजीकरण नहीं होगा। तो दोस्तों ये थी आज दिन भर की तमाम बड़ी और मुख्य खबर। वीडियो को लाइक करना, इसे और लोगों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।